हाय, मैं Pooja, welcome back to my channel Sunshine Pooja. कैसे हो आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, चेहरे की अगर आपकी रौनक चली गई है, आपका चेहरा डल हो गया है, आपका चेहरा काला होता जा रहा है, चेहरे पे मैल जमती जा रही है, चेहरा देखने में सुंदर नहीं लग रहा है, आप गोरे हो फिर भी आप गोरे नहीं लग रहे हो, या फिर आप मीडियम स्किन के हो, डस्टी स्किन के हो और आपकी स्किन और डाउन होती जा रही है, आपका कलर और डाउन होता जा रहा है, तो ये रेमेडी आपके लिए है। काफी अच्छी रेमेडी मैं लेके आई हूँ। cocoa powder से बनी हुई ये रेमेडी है। cocoa powder हमारी स्किन को व्हाइट बनाता है, एक white skin देता है जिसे हम गोरा रंग कहते हैं, वो देता है। आप इसका एक से दो बार यूज करोगे तब आपको इसका फर्क दिख जाएगा। जो रिजल्ट आपको महंगे फेशियल से मिलता है वो घर बैठे आपको मिल जाएगा दोस्तों। लेकिन कोई भी चीज आपकी स्किन पे डिपेंड करती है, वो आपको कितना जल्दी रिएक्ट करती है या कितना देर से करती है। कभी-कभी कुछ लोगों को यही रेमेडी बहुत ही जल्दी वर्क करने लगेगी उनके फेस पे और कुछ लोगों को टाइम लगेगा। तो आप परेशान ना होइएगा, इसका वन मंथ तक आप यूज करिएगा। अगर आपकी शादी होने वाली है तो भी आप इसका यूज कर सकते हो, या अगर आप कहीं जाने वाले हो और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूं क्या करूं, तो कहीं जाने से पहले अगर ये रेमेडी यूज कर लोगे ना तो आपकी स्किन में एक गजब का निखार आ जाएगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये कहूंगी, अच्छा लग जाए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आइए हम बताते हैं इसको बनाना कैसे है और इसे अप्लाई कैसे करना है। इसको लगाने से पहले आपको ये मेक श्योर कर लेना है कि आपके चेहरे पे कोई भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट ना लगा रहे। चेहरे को क्लीन करके लगाएंगे तो भी अच्छा होगा। तो बस आपको क्या करना है, इसको हल्का हल्का मसाज करते हुए आपको लगाना है। आपको डायरेक्टली फेस वॉश के जैसे, सॉरी face pack के जैसे नहीं लगाना है। इस तरह से मसाज करते हुए आपको पूरे चेहरे पे इसे अप्लाई करना है।
भी आप इसको राउंड राउंड करते हुए अप्लाई करोगे ना तो इससे आपकी स्किन की मसाज भी हो जाएगी, साथ ही साथ जो आपके ब्लैक हेड होते हैं ना वो भी निकल जाएंगे। एक स्क्रब का भी काम करेगा ये ये थ्री इन वन वर्क करेगा आपके फेस पे, क्लिनजिंग का करेगा, face pack का करेगा और स्क्रब का करेगा। कहीं जाने से पहले अगर ये रेमेडी आप लगा लोगे ना तो इंस्टेंट ग्लो जिसे कहते हैं वो आपके चेहरे पे आ जाएगा। तो चलिए जब तक मैं लगाती हूँ आप इसको देख लीजिए बनाना कैसे है। दोस्तों सबसे पहले हमें एक बाउल लेना है और बाउल में हमें cocoa powder डालना है, लगभग एक स्पून। cocoa powder में कोकीन और थिवरामीन पाया जाता है जो हमारे चेहरे को टाइट बनाता है, उसमें कसाव ले आता है। अगर आपकी स्किन ढीली है तो उसको टाइट करता है। जब हमारी स्किन में टाइट बना जाता है तो हमारी स्किन में ग्लो ऑटोमेटिक ही आ जाता है और हमारी स्किन काफ़ी शाइन करती है, glass skin हो जाती है। इसके बाद इसमें हमें टमाटो जूस का यूज करना है जो हमारी स्किन को वाइट करेगा, साथ ही साथ अच्छा सा क्लींजिंग का काम करता है हमारी स्किन के लिए।
इस तरह से इसका जूस आपको निकाल लेना, हाफ आपको लेना है टमाटर, और ये जो टमाटर का बाकी हिस्सा है चाहो तो आप इसको अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद इसका एक बैटर बनाना है हमें। इसको बनाने के लिए इसमें हम हनी का उपयोग करेंगे। सर्दियों में हनी हमारे स्किन को मॉइस्चर प्रदान करती है, साथ ही साथ हमारे स्किन के डस्ट को निकालती है, स्किन को वाइट बनाती है, स्किन को टाइट बनाती है और स्किन में शाइन ले आता है। सबको अच्छे से हमें मिक्स करना है। बाकी इसमें हमें किसी भी चीज़ को ऐड नहीं करना है। अगर इसमें पड़ने वाली किसी चीज़ से आपको एलर्जी होगी तो आपको इसका यूज नहीं करना है। और पहली बार ऐसा कुछ आप यूज कर रही हो तो एक पैच टेस्ट करके देख लेना। सभी तरह की स्किन वाले इसको यूज कर सकते हैं। 16 प्लस हो तो आप इसको यूज कर सकते हो। बार बार मैं इसीलिए रिपीट करती हूँ क्योंकि आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रहे। और यही सारे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं कि मैम क्या हम इसे यूज कर सकते हैं, तो मैं फिर से कहूँगी अगर आप 16 साल की एज के नहीं हो, मतलब उसके ऊपर के हो 16 के, तो आपको ये सारी चीज़ें यूज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से एक अच्छा सा बैटर बना लेना है और जैसे आपको ये बैटर बनाना है वैसे ही अपने फेस पे अप्लाई करना है। वीक में आप चाहो तो इसे 3 बार यूज कर सकते हो या 2 में बार। आपको 1 मंथ तक ही इसको यूज करना है। मेल फीमेल दोनों यूज कर सकते हैं। चेहरे पे काफ़ी दाग धब्बे हैं, ब्लैक हेड हैं, आंखों के नीचे काले घेरे हैं, फोरहेड ब्लैक है, लिप के आसपास का ब्लैक एरिया है, तो आप इसको आसानी से यूज कर सकते हो।
एक्स्ट्रा बचा है आप नेक पे लगा लो, ठीक है। तो ये हो गया है। 10 मिनट बाद आपसे मिलती हूँ, सूख जाएगा फेस वॉश कर। जैसा कि आप देख रहे हो कि ये सूख के हल्का हल्का टाइट होने लगा है और 10 मिनट हो गया है। तो मैं फेस वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ। आपको नॉर्मल वाटर से फेस वॉश करना है, गर्म वाटर से आपको फेस वॉश नहीं करना है, ठीक है। तो देखा दोस्तों आपने, इसको क्लीन करने के बाद चेहरा कितना खूबसूरत लग रहा है। और यकीन मानिए जब आप इसको अपने चेहरे से हटाओगे तो जैसे लगेगा आप कहीं पार्लर से फेशियल करवा के आए हो, कोई महंगा फेशियल करवा के आए हो, आपको दिख ही रहा होगा। चेहरा एकदम क्लीन हो जाएगा, एकदम शाइन करेगा आपका चेहरा, इतना खूबसूरत लगेगा कि आपको यकीन नहीं होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you all.